नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त नेहा शर्मा। स्वागत है आपका Kundli Tv के शो पंडित जी का हिंद में, जिसमें हम आपको वास्तु, एस्ट्रो और न्यूमरोलॉजी से जुड़ी बेहद रोचक जानकारी देते हैं। तो चलिए सबसे पहले मुलाकात करते हैं आचार्य कमल नंदलाल जी से। नमस्कार पंडित जी।
नमस्कार नेहा जी और दर्शकों, आपको भी बहुत बहुत नमस्कार।
फ्रेंड्स, जेठ का महीना बहुत खास माना जाता है। इस महीने की छठी यानी कि स्कंद षष्ठी भी बहुत खास मानी जाती है। इस दिन भगवान कार्तिकेय का पूजन किया जाता है और उपवास रखा जाता है। बाकी की संपूर्ण जानकारी हम पंडित जी से लेते हैं।
छठी का ये जो पर्व है, ये व्यक्ति की छह समस्याओं से उसको मुक्ति दिलाता है। कुछ पुराण कार्तिकेय भगवान को गणपति का अग्रज मानते हैं, कुछ उन्हें अनुज मानते हैं। शिवपुत्र कार्तिकेय की जो परवरिश है वो छह कृतिकाओं ने की थी। और कृतिकाएं क्या हैं?
जी।
कृतिका सूर्य का नक्षत्र है और कृतिकाएं अंश हैं। तेरह डिग्री बीस मिनट का एक नक्षत्र होता है। अगर उसको हम विभाजन करें तो लगभग लगभग एक डिग्री और जीरो पांच सेकंड का एक अंश बनता है, उसी को ही कृतिका कहते हैं। इसीलिए कार्तिकेय का नाम षडानन रखा गया, क्योंकि उनके छह मुख हैं और छठी उनकी प्रिय तिथि है। कार्तिकेय भगवान की पत्नी का नाम है देवसेना। बहुत सारी पिक्चरों में इस नाम का इस्तेमाल भी हुआ है, देवसेना। वास्तविकता में देवसेना है क्या? देवताओं की सेना है।
जी।
कार्तिकेय मंगल का प्रारूप है। हमने पिछले बहुत सारे एपिसोड्स में मंगल को रक्तजनित ग्रह भी बताया है। मंगल का ही एक प्रारूप जो है भगवान कार्तिकेय हैं, उन्हीं को ही मंगलनाथ भी कहा गया है। वही लड़ाका हैं, क्रूर चेष्टक हैं और देवताओं को लीड करने वाले देवताओं के सेनापति हैं। और ये खास दिन है, जेठ का महीना है क्योंकि बड़ा महीना है, ज्येष्ठा का महीना है, धूमावती का महीना है और भगवान धूमेश्वर का महीना है। और उनके पुत्र का मासिक जन्मदिन कितना खास होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आठ जून के दिन मैं उसके बाद आपको पंचांग बताऊंगा पूरा, और ये भी बताऊंगा कि इसकी सेलिब्रेशन किस प्रकार से मनाई जाएगी। कार्तिकेय का ये जो पर्व है स्कंद षष्ठी, ये बहुत खास बन जाती है कई मामलों में। और इस दिन क्या है मैं आपको बताऊंगा।
जब कभी भी शुक्ल पक्ष की छठी तिथि आती है तब स्कंद षष्ठी मनाई जाती है।
जी।
जेठ का महीना चल रहा है, उसका शुक्ल पक्ष चल रहा है और शुक्ल पक्ष की छठी तिथि है। इस दिन स्कंद षष्ठी ज्येष्ठ की मनाई जाएगी। और इस बार खास क्या है? खास यह है कि इस स्कंद षष्ठी पे बहुत स्पेशल रवि योग बन रहा है। और रवि योग कब बनेगा? सुबह पाँच सत्ताईस से लेकर अगले दिन सुबह पाँच सत्ताईस तक लगातार ये जो योग है ये बन रहा है। और बहुत खास और इंपॉर्टेंट दिन उन लोगों के लिए है जिनको बच्चे नहीं हो रहे हैं, संतानहीनता जिनके जीवन में आई हुई है। बहुत खास ये रहता है कि साउथ इंडिया के अंदर आज के विशेष दिन पर सिर्फ इनके दर्शन मात्र से ब्रह्म हत्या जैसे पापों से मुक्ति मिल जाती है। ब्रह्म हत्या क्या है? जब आप किसी ब्राह्मण को मार देते हैं, जो गाय का वध कर देते हैं, इन पापों से भी छुटकारा मिल जाता है। और सर्व पवित्र मयूर वाहनधारी जो कार्तिकेय हैं उनका जन्मोत्सव है ये। इस मौके पर कार्तिकेय के दर्शन, कार्तिकेय के पूजन से ना ही सिर्फ संतानहीनता से मुक्ति मिलती है, खास बात क्या होता है, कोर्ट केसेस में भी विजय मिल जाती है। अगर कुछ विवाद आपके चल रहे हैं, पड़ोसियों से विवाद चल रहे हैं, आपके अपने रिश्तेदारों से विवाद चल रहे हैं, तो इस खास दिन छोटे-छोटे से कुछ उपाय करके आप अपने जीवन को सरल, सुगम और सफल बना सकते हैं। आप अपने जीवन में पॉजिटिवनेस ला सकते हैं।
जी, तो पंडित जी, इस दिन जो उपवास रखा जाता है, व्रत रखा जाता है, उसकी विधि क्या है?
देखिए, सर्वप्रथम आप सुबह स्नान के पश्चात, क्योंकि उत्तर भारत में हिंदी स्पीकिंग बेल्ट में कार्तिकेय के इंडिविजुअल मंदिर बहुत कम है, इसलिए कार्तिकेय सर्वदा उपस्थित रहते हैं शिवलिंग के पास में। गणेश के साथ ही जो है उनकी उपासना भी की जाती है। और खास बात क्या है, ये इंपॉर्टेंट नोट करिएगा, कार्तिकेय का प्रारूप हमेशा शिवलिंग के दक्षिण पार्ट में होता है। जो उत्तर पार्ट होता है वहां तो योनिमुख होता है, उसके बिल्कुल ठीक अपोजिट कार्तिकेय मिलेंगे आपको। इसलिए दक्षिणापंथी जो हैं, छह मुख जो है उनके, एक मुख उनका दक्षिण में मिलेगा आपको। उनकी उपासना सुबह संकल्प के साथ कर ली जाए और स्पेशली इस दिन तिल, फूल और थोड़ा सा आप सिंदूर हाथ में लेकर के संकल्प ले लें कि मैं आज का व्रत करता हूं, व्रतम करिष्यामि, या व्रतम आप हिंदी में बोल सकते हैं। उसके बाद एक समय का भोजन ही करें और कोशिश ये करें कि उस दिन आप उड़द या मसूर ज़रूर अपने खाने में सम्मिलित करें, लेकिन सात्विक तरीके से। फल इनको बहुत प्रिय हैं, जो लाल रंग के फल बहुत प्रिय हैं कार्तिकेय भगवान को, तो इस दिन जामफल यानी कि अमरूद जो होता है उसकी बहुत बड़ी महत्वता है, अनार की बहुत बड़ी महत्वता है।
जी।
इस दिन आप अन, अनार या अमरूद जैसे फलों का आप फलहार उन पर चढ़ा सकते हैं। शहद सर्वदा प्रिय है, तो शहद का इस दिन आप प्रयोग करें।
तो पंडित जी, इस दिन दान का क्या महत्व है और जो लोग संतानहीनता से जूझ रहे हैं उसके लिए कोई उपाय बता दीजिए।
इस दिन खिलौना चढ़ाकर किसी गरीब बच्चे को जिसके पास खिलौना नहीं है उसको देना ज़रूर। आप इसको तो बिल्कुल ना भूलें, खिलौना चढ़ाएं और किसी ऐसे गरीब बच्चे को दे दें जो वाकई में नीडी हो, जिसके माँ बाप अफोर्ड नहीं कर सकते हो कोई खिलौना उसको दिलाना। दक्षिण भारत में इन्हें मुर्गन कहा गया है। मुर्गन का मतलब होता है छोटे छोटे खिलौने। उस ज़माने में मिट्टी के खिलौने बनते थे, आजकल मिट्टी के खिलौने ना ही सही, कोई भी खिलौना चाहे वो प्लास्टिक का हो, भगवान कार्तिकेय पर चढ़ाकर किसी बच्चे, गरीब बच्चे को दान दीजिए, निश्चित रूप से संतानहीनता की प्रॉब्लम तो सॉल्व होगी।
धन्यवाद पंडित जी से हम जानकारी के लिए।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद नेहा जी, और दर्शकों आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
हम उम्मीद करते हैं हमारे सभी दर्शकों को बहुत कुछ जानने के लिए मिला होगा। तो फ्रेंड्स, इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक हम रोज़ आपके लिए लेकर आएंगे, पंडित जी से सवाल जवाब करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। लेकिन जाने से पहले हमारा यूट्यूब चैनल।